अगर आप Small Medium Enterprises में आते हो और आपका कुछ प्रड़क्ट और सर्विस है जो आप सेल करना चाहते हो गौबर्मेंट को या गौबर्मेंट के डिपार्टमेंट को तो यह विडियो आप के लिए है नमसे दोस्तों मेरा मैं प्रसंत दबर्मा और आप जुले है प्रसंत श्टार आप Small Medium Enterprises Growth के साथ इस वीडियो में हम जनाएंगे कैसे आप आपके प्रड़क्ट और सर्विस को गौबर्मेंट के डिफिल डिपार्टमेंट को सेल कर सकते हैं और इसके लिए जो रिजिस्ट्रेंट है इसका क्राइडिरिया क्या है और इसका बेनिफिट्स क्या ग्या है त वीडियो में फूरा बन रही है आप यह जानते होंगे गवर्मेंट के बहुत सरे डिपार्टमेंट है पूरे इंडिया में और यह डिपार्टमेंट के लिए लाखों प्रोडक्स और सर्विसेश्ज चाहिए हर साल यह जो गवर्मेंट का डिमांड और सप्लाई का एक बड़ा मार्केट है इसको एक सही ट्रांस्परेंट सिस्टेम और लोकल एंटरप्राइस और गवर्मेंट के बीच में डिरेक्ट एकसेस के लिए एक गवर्मेंट यी मार्केटप्लेस एस्टबलिश होआ है और इसको GEM यानि Jam बूलते हैं यानि Government e-Marketplace यहाँ पे Buy और Sell के साब Auction का भी Option है यहाँ पे Buyer है Government और Seller होंगे आप और Special है हाल ही दिनों में Government Department को यह Manitary कर दिया है कि Government Department को अगर अभी कुछ खरीदना है तो Jam Portal से ही खरीदना परेगा यहाँ पे अपने Product, Service, Quality, Price, Commitment को इबिडिंग के द्वारा Sell कर सकते हैं एक Transparent System के साब Jam का Focus ही है Buyer-Seller के Transparent Quality और सिस्टेम को मजबूत करना चले जाते हैं कैसे Seller Registration करते है Jam Portal में एक नमबर में सबसे पहले Jam Portal का Rules और Regulation आपको देखना परेगा दो नमबर में इसमें Registration करने के लिए Proprietorship, Farm, Company, Trust या Society का Registration आपको चाहिए तीन नमबर में Mobile Number Connected हो आदर के साथ चार नमबर में आपको Proof चाहिए जैसे ITR, CIN, PAN, PAN, DIPP और UAM Details एक्सेटर और इसमें नाम, एड्रेस, बैंक अकाउंट डिटेल्स, इमेल इडी, आदार, PAN और ITR डिटेल्स आपको देना परेगा चले जानते हैं Jam Registration फ्रीस क्या है? यह टुटली फ्री है, लेकिन एक 110, Caution Deposit Money आपको देना परेगा security के लिए जैसे अगर seller turnover less than 1 crore है तो 5,000 रूपिस अगर seller turnover 1 to 10 crore है तो 10,000 रूपिस अगर seller turnover more than 10 crore है तो 25,000 रूपिस चले जाते हैं Government e-marketplace के benefits क्या क्या है? एक नमबर में यह एक transparent online system है government और local enterprises की बीच में दो नमबर में direct access आपको मिलेगा government department में paper file और folders free फिर है direct purchase option आप टू 25,000 रूपिस चार नमबर में price comparison कर सकते है multiple suppliers से पाच नमबर में user friendly dashboard और monitoring supplies and payments आपको मिलेगा छे नमबर में online given system और mechanism for quick resolution आपको मिलेगा साथ नमबर में sellers के लिए एक supply opportunity है आठ नमबर में smooth integrated payment system आपको मिलेगा नमबर में jam portal में support system भी available है आप inquiry कर सकते है free में description में आपको jam का link मिल जाएगा आप follow कर सकते है small medium enterprises के बार में अगर आप और भी ज्यादा चरना चाहते हैं तो आप हमरे blog www.ourline.com में जरूर विजिट करें ये वीडियो कैसे लगा आपको प्रीज कॉमेंट में शेयर करें अगर वीडियो हरत लेगे तो एक like कीजिए और share कीजिए आपके friends के साथ ताकि दूसरे को भी इनुमेशित पता चले अगर आपने है हमारे चैनल में तो अब इसे सब्सक्राइब और बेल एकन में और क्लिक करके राखिए ताकि इसी तरह की नए वीडियो का आपको में और के में आगर दीजिए मिलते हैं विडियों में तब तक के लिए और रहें फिप और कुछ कीजिए सुपर है थांक यू नमस्ते